Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज हम बात करने वाले हैं Questioned documents के फोर्टी पार्ट पर और यहाँ पर हम समझने वाले हैं security features of Indian currency. Basically ये हमारा काउंटरफिटिंग currency का थर्ड पार्ट है। इससे पहले हम समझ चुके हैं currency क्या होता है, उसकी हिस्ट्री के बारे में। नेक्स्ट पार्ट में हमने बात करी थी काउंटरफिटिंग का क्या मतलब होता है और कितने टाइप से करी जाती है। और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में। बेसिकली जो आपकी इंडियन currency होती है उसमें कौन-कौन से ऐसे सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं जिसकी हेल्प से आप ओरिजिनल और फेक currency को बहुत ही आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो उनके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेसिकली जो आपकी इंडियन currency होती है उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट होता है वो होता है उसका पेपर। जिस पेपर पे उस currency को बनाया जाता है वो आपका पेपर कहलाता है सिक्योरिटी पेपर। तो वो जो पेपर रहता है बेसिकली 100% प्योर कॉटन का बना होता है जिसको कॉम्बर कहा जाता है, ठीक है। तो ये आपका 100% प्योर कॉटन होता है which is commonly known as comber, ठीक है। अब ये जो कॉम्बर होता है it is a residue of cotton from textile mills. जो टेक्सटाइल मिल्स होती हैं जहाँ पर फैब्रिक वगैरह का काम रहता है, वहाँ पर जो कॉटन बचते हैं, जो उसके रेसिड्यूज़ बचते हैं, उसी से बनाया जाता है ये कॉम्बर, ठीक है। अब इसमें जो सिक्योरिटी पेपर जो रहता है जिससे ये कॉम्बर से बनाया जाता है जो सिक्योरिटी पेपर, उसमें एक अज-, एक अलग से एक डिफरेंट तरह की क्रैकलिंग साउंड आती है due to the presence of titanium dioxide. जो कॉम्बर रहता है जिसका यूज़ करते हुए सिक्योरिटी पेपर को बनाया जाता है, जो मैन्युफैक्चर के टाइम पर इसमें टाइटेनियम डाइऑक्साइड को ऐड ऑन किया जाता है, जिसकी वजह से जो आपने बैंक नोट्स देखे होंगे, जो currency देखी होगी, उसमें एक क्रैकलिंग साउंड आती है। जब उसको आप मूव करेंगे, उसको हिलाएंगे, तो उसमें जो साउंड आती है बेसिकली टाइटेनियम डाइऑक्साइड की वजह से ही आती है। और ये जनरली हर तरह के पेपर में आपको साउंड नहीं नज़र आएगी, साउंड नहीं सुनाई पड़ेगी। ये जो आपका currency रहती है इंडियन currency, उसी में जनरली देखने को मिलता है। और ये जो आपका पेपर रहता है ये आपका नॉन फ्लोरोसेंट होता है अंडर यूवी लाइट। जब आप इसको यूवी लाइट के अंडर रखते हैं तो उसमें किसी भी तरह की कोई भी फ्लोरोसेंस देखने को नहीं मिलती है। और इस पेपर का जो इंडियन currency होती है इसमें आप 6000 से लेकर के 7000 तक के फोल्ड भी डाल दें, इतनी तक की उसमें स्ट्रेंथ रहती है, मतलब कि इतनी आसानी से ये पेपर आपका फट नहीं सकता है, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा इसमें स्ट्रेंथ होती है, फोल्डिंग स्ट्रेंथ होती है 6000 टू 7000, ठीक है। तो ये जो आपका इंडियन currency का जो पेपर रहता है ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है, इसमें बहुत ही आपका डिफरेंट होता है, 100% प्योर कॉटन का बना होता है जिसको कॉम्बर कहते हैं, और साथ में इसमें टाइटेनियम डाइऑक्साइड को भी ऐड ऑन किया जाता है। तो ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट आपके पॉइंट्स हैं सिक्योरिटी पेपर से रिलेटेड। और अभी हम आगे मूव करते हैं और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं वाटर मार्क की।
तो बेसिकली जो वाटर मार्क होता है जो आपके एक इंडियन currency में, तो जनरली जब कोई भी लेमैन बंदा किसी भी currency को चेक करता है कि वो ओरिजिनल है या नहीं है, तो जनरली उसमें लोग जो रहते हैं उसमें जो वाटर मार्क अवेलेबल होता है महात्मा गांधी का, वही को उसी इमेज को देखकर, उसी वाटर मार्क को देखकर वो आइडेंटिफाई करते हैं कि वो आपका ओरिजिनल है या नहीं है, ठीक है। सो वाटर मार्क क्या होते हैं? बेसिकली जो आपके वाटर मार्क होते हैं जो इंडियन currency पे प्रिंट करे जाते हैं स्पेशली, उसके लिए डैंडी रोल्स का यूज़ करा जाता है ड्यूरिंग पेपर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस। मतलब कि जब आपके currency का जो पेपर की फॉर्मेशन हो रही होती है तो उस टाइम पर जो डैंडी रोल्स होते हैं उसका यूज़ करते हुए जिस टाइम पर मैन्युफैक्चरिंग हो रही होती है उसी टाइम पर वाटर मार्क्स को क्रिएट करा जाता है। सो बेसिकली जो इंडियन currency नोट्स होते हैं इस पे जो वाटर मार्क्स होते हैं ये बेसिकली चार तरह के वाटर मार्क्स या, या कह सकते हैं कि फोर वाटर मार्क्स अवेलेबल होते हैं, जिसमें से पहला होता है आपका इलेक्ट्रोलिटिक वाटर मार्क। जो इलेक्ट्रोलिटिक वाटर मार्क होता है बेसिकली जो महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट है, जो कि आपको वैसे नेकेड आई से नहीं नज़र आएगा, जब आप उसको ट्रांसमिटेड लाइट में देखेंगे तो तब आपको वो वाटर मार्क नज़र आता है। तो वो आपका एक तरह का इलेक्ट्रोलिटिक वाटर मार्क होता है। And this is the denomination as per the amount of the bank note which can be seen in the left bottom, it is visible in transmitted light. Basically जो ट्रांसमिटेड लाइट में आप देखते हैं तो आपका जो नोट होना चाहिए वो आपके आई लेवल से 45 डिग्री पर होना चाहिए, तो आपको वाटर मार्क जो रहता है महात्मा गांधी का वो क्लियरली आपको विजिबल हो जाता है। नेक्स्ट है महात्मा गांधी पोर्ट्रेट। तो ये क्या है? This is the watermark of portrait of Mahatma Gandhi in the window of every bank note. It is a three-dimensional image and has some shading effect. It doesn't fluorescence in UV light and seen only in transmitted light. तो जो महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट होता है बेसिकली ये आपका जो विंडो बनी होती है, जो ट्रांसपेरेंट जगह होती है, तो वहाँ पर आपको देखने को मिलता है और ये आपका थ्री डायमेंशनल इमेज होती है और इसमें कुछ अलग-अलग से शेडिंग इफेक्ट भी अवेलेबल होते हैं। और जब आप इसको यूवी लाइट में लेके जाते हैं तो इसमें किसी भी तरह का कोई भी फ्लोरेसेंस आपको देखने को नहीं मिलता है और ये आपका सिर्फ और सिर्फ ट्रांसमिटेड लाइट में ही क्लियरली विजिबल होता है, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आरबीआई वाटरमार्क। तो बेसिकली जो आपका बैंक नोट होता है तो वहाँ पर आपका आरबीआई का भी वाटरमार्क अवेलेबल होता है and it is present towards the centre of the bank note और more precisely a little towards left. तो ये बेसिकली जो आपका बैंक नोट होता है उसके सेंटर में और समवॉट लेफ्ट साइड में आपका होता है, ठीक है। और आरबीआई का जो वाटरमार्क होता है is present in every bank note vertically across the width, they have equal dimensions and seen through only transmitted light. तो ये भी आपको सिर्फ और सिर्फ आपका ट्रांसमिटेड लाइट में ही देखने को मिलेगा और इसकी जो डायमेंशंस होती हैं वो इक्वल होती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें सीक्रेट डिनोमिनेशन, ये एक दूसरा आपका फोर्थ आपका टाइप का वाटरमार्क होता है secret denomination. So the denomination of bank note is mentioned on the right hand corner at the bottom of the note.
आपका जो Bank Note होता है उसके राइट हैंड साइड पर बिल्कुल बॉटम साइड में, मतलब कि मान लीजिए ये आपका नोट है तो इसका राइट साइड ये हुआ और बॉटम साइड ये हुआ, तो इस जगह पर कहीं पर आपका सीक्रेट डिनोमिनेशन का वाटरमार्क अवेलेबल होता है which can only be seen through transmitted light. तो जितने भी तरह के वाटरमार्क्स अवेलेबल होते हैं, चार तरह के होते हैं, सारे के सारे आपको सिर्फ और सिर्फ ट्रांसमिटेड लाइट में ही देखने को क्लियरली विजिबल होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गए आपके वाटरमार्क्स। और अभी हम नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सीक्रेट थ्रेड के बारे में। सो बेसिकली सीक्रेट थ्रेड क्या होता है, ये एक तरह का आपका लेमैन लैंग्वेज में बात करें तो वो आपका आइडेंटिफिकेशन फीचर हो जाता है लेमैन के पर्पज़ से, वो उसको देख के आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि ये आपका ओरिजिनल, अ, Indian currency है या नहीं है, ठीक है। और ये जो आपका होता है सिक्योरिटी थ्रेड जो होता है, ये it is visible and could be identified by anyone devoid of the knowledge of currency identification, ये आपका क्लियरली विजिबल होता है। और ये जो आपका थ्रेड होता है, इस थ्रेड के ऊपर आपका आरबीआई एंड भारत हिंदी में उसकी मिरर इमेज आपकी नोट पे क्लियरली लिखा होता है, ठीक है। And security thread is yellow fluorescent, इसमें येलो फ्लोरोसेंट होती है, shifting thread with clear text of micro printing of RBI and Bharat in Hindi in mirror image. So basically RBI और भारत हिंदी में लिखा होता है, जिसकी मिरर इमेज अवेलेबल होती है, जो आपकी माइक्रो प्रिंटिंग अवेलेबल होती है इस सिक्योरिटी थ्रेड के ऊपर। अब इसमें क्या रहता है, इसमें ग्रीन और ब्लू कलर की स्पेसिंग होती है और इसमें ब्लू और ग्रीन कलर की फ्लोरोसेंस भी अवेलेबल होती है। From the observe side it appears as a windowed or segmented thread, but when observed under the transmitted light it appears continuous. मतलब कि जब आप इसको नोट पे देखेंगे, नॉर्मली देखेंगे, तो वो आपको आपका बैंडेड फॉर्म में नज़र आता है। मान लीजिए कुछ आपका ये currency नोट है तो इस पर अगर सिक्योरिटी थ्रेड है तो वो कुछ आपका इस तरह से अवेलेबल होगा ब्रेक ब्रेक करके। और जब आप इसको ट्रांसमिटेड लाइट में देखते हैं तो वो आपका एक कॉन्टिन्यूअस सिक्योरिटी थ्रेड नज़र आता है, ठीक है। और ये सिक्योरिटी थ्रेड जो रहता है इसको कॉपी कर पाना बहुत ही ज़्यादा टिपिकल होता है, क्योंकि उसमें एक तो जो पेपर रहता है उसके अंदर उस तरह के थ्रेड को डालना वो बहुत ही टिपिकल काम होता है। उसके अलावा उस थ्रेड के ऊपर, अ, जो आपके इसमें आरबीआई और भारत लिखा होता है वो भी बहुत आसान नहीं होता है। उसके अलावा इसका जो थ्रेड रहता है उसमें जो फ्लोरेसेंस अवेलेबल होती है वो भी एग्जैक्टली सेम टू सेम दे पाना उतना आसान नहीं हो पाता है। तो इसी वजह से सिक्योरिटी थ्रेड जो रहता है इसकी आइडेंटिफिकेशन से बहुत आसानी से आप, अ, Indian currency नोट वो ओरिजिनल है या फेक है तो उसका आइडेंटिफिकेशन आप आराम से कर सकते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट हम बात करें लेटेंट इमेज की। So the latent image is situated on the right side of the Mahatma Gandhi portrait. जो महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट होता है उसके राइट साइड में एक लेटेंट इमेज अवेलेबल होती है and it contains a latent concealed image showing the respective denominational value of the currency in numeral. The latent image is visible only when the bank note is held horizontally at eye level. तो बेसिकली लेटेंट इमेज क्या मतलब है, जिस भी जिस भी वैल्यू का वो नोट है, मान लीजिए 500 का नोट है या वन आपका 1000 तो बंद हो चुका है, 2000 का नोट है या 100 का नोट है, तो उसमें क्या रहता है, वही नंबर का महात्मा गांधी का जो पोर्ट्रेट है उनके राइट साइड में वो नंबर ही आपका लेटेंट इमेज के फॉर्मेट में अवेलेबल होते हैं। और जब आप उसको, अ, अपने आई लेवल से हॉरिजॉन्टल करके देखते हैं तो वो आपको क्लियरली विजिबल हो जाता है, ठीक है। तो ये होता है आपका लेटेंट इमेज। और यहाँ पर अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर आपको मैं इमेज से बता देती हूँ। सो बेसिकली यहाँ पर क्या रहता है, ये आप देख सकते हैं कि ये महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट है। इनके राइट साइड में यहाँ पर आप देख रहे हैं जो 2000 लिखा हुआ है, ये आपका बेसिकली लेटेंट इमेज होती है। उसके अलावा यहाँ पर ये जो चीज़ आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी आपका 2000 लिखा होता है, ये भी आपका 2000 लिखा होता है। यहाँ पर ये अशोक एम्बलम बना हुआ है, इसके जस्ट ऊपर ये आपका ब्रेल मार्क होता है, रेक्टेंगुलर ब्रेल मार्क जो है, इसके अंदर भी आपका 2000 लिखा होता है, ठीक है। उसके अलावा ये यहाँ पर है आपका सिक्योरिटी थ्रेड, जो कि ऐसे आपको बैंडेड फॉर्म में नज़र आता है, लेकिन जब आप इसको ट्रांसमिटेड लाइट में देखेंगे तो वहाँ पर वो आपका क्लियरली विजिबल होता है एक कॉन्टिन्यूअस लाइन के फॉर्मेट में। और उसके अलावा इस पर आपका आरबीआई और भारत भी आपको क्लियरली विजिबल हो जाता है। यहाँ पर आपका अवेलेबल होता है महात्मा गांधी का एक वाटरमार्क अवेलेबल होता है, महात्मा गांधी का जो पोर्ट्रेट होता है उसका वाटरमार्क। उसके अलावा यहाँ पर आपका जो एक रहता है कि मैं धारक को इतने इतने रुपए अदा करने का वो करता हूँ, तो वो चीज़ यहाँ पर लिखी होती है। साथ में यहाँ पर जो गवर्नर होते हैं उनके सिग्नेचर भी होते हैं और यहाँ पर आपका आरबीआई का, अ, जो स्टैम्प होती है वो भी यहाँ पर होती है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ ब्लीडेड लाइंस होती हैं, तो ये जो लाइंस होती हैं ये भी आपके हर नोट में अलग-अलग तरह की रहती हैं। अभी मैं आपको आगे हर एक नोट की इमेज दिखाऊंगी तो वहाँ पर आपको ये सारी लाइंस क्लियरली दिखेंगी। तो यहाँ पर बेसिकली जो आपका 2000 का नोट होता है वहाँ पर आपकी टोटल 7 लाइंस होती हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं जो महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट है, इसमें इस जगह पर यहाँ पर कुछ आपका एक, जब आप इसको थोड़ा सा क्लोज व्यू देखेंगे, माइक्रोस्कोप में देखेंगे, तब वहाँ पर भी आपको आरबीआई लिखा हुआ नज़र आता है। ये पूरी एक कंटिन्यूअस लाइन होती है इस जगह पर। यहाँ पर आपको कंटिन्यूअसली एक आरबीआई, आरबीआई, आरबीआई इस तरह से लिखा हुआ नज़र आता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं रुपीस का एक हल्का सा वाटरमार्क बना हुआ है। तो ये सारे कुछ आपके इसके फीचर्स होते हैं, आइडेंटिफिकेशन फीचर्स होते हैं। और उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो नंबर आपका पड़ा हुआ है, यही सेम नंबर आपका इस जगह पर भी पड़ा होता है। अब इस नंबर की क्या खास बात है, इस नंबर की जो आपका लिखे जिस तरह से होते हैं तो वो आपका साइज़ जो रहता है राइट लेफ़्ट साइड से राइट साइड की तरफ आपका इंक्रीज़ करता हुआ रहता है। मतलब इस तरफ से इस तरफ आप जाएंगे तो उस पर जो आपके नंबर्स लिखे होंगे उनका साइज़ इंक्रीज़ होता हुआ चला जाएगा। यहाँ पर भी सेम यही चीज़ रहती है और इधर भी यहाँ से इस तरफ से ही इधर का की तरफ ही आपका इंक्रीमेंट होता है आपके जो भी नंबर्स लिखे होते हैं उनमें, ठीक है। तो ये सारे कुछ आपके इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हो गए, बेसिकली सिक्योरिटी फीचर्स हो गए। और अभी हम आगे मूव करते हैं और यहाँ पर अभी हम कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बेसिकली जो मैंने बता दिया है वही सारे कुछ लिखे हुए हैं। तो बेसिकली माइक्रो लेटरिंग क्या है? माइक्रो लेटरिंग मतलब कि this feature appears to the right side of Mahatma Gandhi portrait. It consist of printed RBI and respective denomination of the banknote. However, the numeral denomination printing is absent in 5 and 10 denominations. This feature can be visualized only under magnification. So basically जो मैंने आपको बताया था महात्मा गांधी का जो पोर्ट्रेट है उनके राइट साइड में एक इस तरह से जो आपका रहता है, यानी कि मैंने बताया था आपको यहाँ पर जो आपका महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट है तो यहाँ पर इस जगह पर आपका आरबीआई लिखा रहता है और साथ में जिस भी नोट का आपका currency है, जो जितनी भी वैल्यू है तो वो चीज़ भी आपकी लिखी होती है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। और बाकी जो आपका फाइव और टेन रुपये का जो नोट होता है तो वो चीज़ वहाँ पर उसमें एबसेंट होती है, वो आपका नहीं लिखा होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका micro lettering. Basically micro lettering का मतलब ये होता है कि जो भी आपके लेटर्स लिखे हुए हैं बहुत छोटे छोटे से लिखे हुए हैं, आपको नेकेड आई से बिल्कुल भी नज़र नहीं आएंगे। जब आप उसको माइक्रोस्कोप के अंडर रख के देखेंगे, उसको मैग्नीफाई करेंगे, तब वो लेटर्स आपको क्लियरली विजिबल होंगे, ठीक है। तो ये सारे कुछ ऐसे फीचर्स होते हैं जिनको कॉपी कर पाना ditto same to same बहुत ही ज़्यादा टिपिकल हो जाता है। और हर एक currency नोट में प्रॉपर एक डिज़ाइन रहती है और उस डिज़ाइन को exactly ditto same to same copy कर पाना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो इसी वजह से अगर कोई फेक currency मार्केट में अवेलेबल है, उसका सर्कुलेशन प्रॉपरली चल रहा है, तो आप उसको आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये सारे फीचर्स का एग्जामिनेशन करते हुए, ठीक है। ये हो गया। और नेक्स्ट यहाँ पर है अभी आपका इंटैग्लियो प्रिंटिंग। इंटैग्लियो प्रिंटिंग क्या है? The portrait of Mahatma Gandhi, the RBI seal मतलब रिजर्व बैंक की जो सील है, guarantee and promise clause, the Ashoka pillar emblem on the left, RBI governor signature are printed in intaglio. मतलब कि जो मैंने आपको दिखाया था कि जो आपका महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट है, मैं आपको वापस से यहाँ पर क्लियर दिखा देती हूँ। सो बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो महात्मा गांधी का पोर्ट्रेट है, ये जो अशोक एम्बलम है, ये जो यहाँ पर सील लगी हुई है, सिग्नेचर है, और जो यहाँ पर ये आपका क्लॉज है, ठीक है, प्रॉमिस क्लॉज है। तो ये सारे जितना भी जो कुछ लिखा होता है ये सारा का सारा आपका इंटैग्लियो प्रिंटिंग ही होती है इसकी, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। और यहाँ पर बेसिकली लिखा हुआ है इन रेज्ड प्रिंट्स, मतलब रेज्ड प्रिंट्स होते हैं और इसको आप आराम से टच करेंगे तो आप उसको फील कर सकते हैं कि कहाँ पर यह क्या बना हुआ है। And they are produced by the reverse etching process. Reverse etching process का यूज़ करते हुए इसको बनाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। और बेसिकली ये वाला जो पॉइंट है रिवर्स एचिंग प्रोसेस वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम बात करते हैं तो बेसिकली जो ब्रेल मार्क्स होते हैं, सो, अगर आपने देखा होगा ब्रेल मार्क्स का क्या मतलब होता है, जो लोग अपनी आइज़ का आइज़ से देख नहीं पाते हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड होते हैं बाय their eyes, तो वो कैंडिडेट्स के लिए जो नोट रहता है तो उस पर एक आइडेंटिफिकेशन मार्क अवेलेबल होता है ताकि वो टच करके उसको फील कर पाएँ और उससे वो आइडिया लगा पाएँ कि कौन सा आपका नोट है। तो उसके लिए एक मार्क अवेलेबल होता है जिसको हम कहते हैं braille mark. And on the left side of the note some symbols appear in intaglio printing for visually impaired persons to identify denomination. तो बेसिकली जो नोट्स होते हैं तो वहाँ पर जो आपके ब्रेल मार्क्स के लिए आपके जो currency की जो वैल्यू होती है कई बार, मतलब जनरली वो भी आपका इंटैग्लियो प्रिंटिंग में लिखा होता है ताकि जो लोग देख नहीं पाते हैं तो वो लोग उसको आराम से आइडेंटिफाई कर पाएँ। उसके अलावा एक डिफरेंट शेप भी दिया जाता है हर एक नोट के लिए। तो अगर आपका 2000 का नोट है तो उसमें रेक्टेंगल बना होगा, जो मैंने आपको अभी इससे पहले दिखाया था इमेज में। रेक्टेंगल के अंदर आपका 2000 भी लिखा होगा। 500 का है तो उसमें सर्कल बना होगा, 200 का नोट है तो उसमें एच बना होगा, और एच के अंदर, सर्कल के अंदर, रेक्टेंगल के अंदर, सबके अंदर जिस भी जिसका भी नोट है, यानी कि रेक्टेंगल के अंदर 2000, सर्कल के अंदर 500, एच के अंदर 200। अब आप सोच रहे होंगे कि एच के अंदर कैसे लिखा जाएगा, तो बेसिकली एच जो रहता है कुछ इस तरह से बना होता है। तो यहाँ पर जो ये वाली प्लेस होती है इस जगह पर आपका 200 लिखा होता है, ठीक है। और 100 का नोट है तो वहाँ पर आपका ट्रायंगल बना होगा और ट्रायंगल के अंदर आपका 100 होगा। उसके अलावा जो आपकी 50 के होते हैं, 20 का है, 10 का है, तो उसमें कोई मार्क अवेलेबल नहीं होता है। उसमें सिर्फ जो आपके वैल्यू होती है उस पर्टिकुलर नोट की, तो वो आपका इंटैग्लियो प्रिंटिंग में होता है, तो आप उसको देखकर मतलब आई मीन उसको फील करके, उसको टच करके आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका ब्रेल मार्क के बारे में। एंड बेसिकली ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन से नोट में कौन सा आपका मार्क अवेलेबल होता है, तो इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। नेक्स्ट अभी हम आगे बात करें तो बेसिकली अगर हम बात करें ओमरॉन फीचर्स की, तो ओमरॉन फीचर्स का मतलब होता है एंटी कॉपिंग फीचर्स, मतलब कि जिनको कॉपी करना पॉसिबल ना हो, तो ऐसे फीचर्स को बोलते हैं ओमरॉन फीचर्स। तो बेसिकली जो बैंक नोट होता है तो वो क्या करता है, नोट में कुछ ऐसे फीचर्स को डालता है जिसकी वजह से अगर कोई इंडिविजुअल उसकी फ़ोटोकॉपी करना चाहे, उसका ज़ेरॉक्स करना चाहे, तो वो पॉसिबल ना हो पाए। तो इसी वजह से उसमें कुछ ऐसे फीचर्स डाले जाते हैं जिसको हम बोलते हैं एंटी कॉपिंग फीचर्स या फिर ओमरॉन फीचर्स। तो ये होते क्या हैं? So these are small flower like dots Criss cross lines and other minute printings which are too minute to be captured by the photocopier machine. तो जो आपने नोट्स देखे होंगे, तो जो नोट्स होते हैं तो उसमें बहुत माइन्यूट सी, बहुत छोटी छोटी सी डिज़ाइन बनी होती है, जो आपका जब फ़ोटोकॉपी वगैरह आप उसका करना चाहोगे तो वो एग्जैक्टली आपकी वो मशीन उस डिज़ाइन को कॉपी नहीं कर पाएगी, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा माइन्यूट बनी होती है। जब आप उसको माइक्रोस्कोप से देखेंगे तब वो आपको क्लियरली विजिबल होगी, ठीक है। तो यही जो फीचर्स होते हैं, स्मॉल फ्लावर लाइक डॉट्स होते हैं, क्रिस क्रॉस लाइंस होती हैं, बाकी जो भी डिज़ाइंस अवेलेबल होती हैं आपके नोट पे, तो वो सारे के सारे जो फीचर्स होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा माइन्यूट बनाए जाते हैं ताकि उनको कॉपी ना किया जा सके, तो वो आपके ओमरॉन फीचर्स कहलाते हैं, जिनको हम एंटी कॉपिंग फीचर्स भी कहते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे हो गए आपके जो बैंक नोट्स होते हैं, जो नोट्स होते हैं, इंडियन currency नोट होते हैं, उनके जो आइडेंटिफिकेशन फीचर्स होते हैं। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैंने आपको बताया था, हर एक नोट में जो आपके हंड्रेड तक के नोट्स होते हैं तो उसमें कुछ आपके यहाँ पर ब्लीडेड लाइंस अवेलेबल होती हैं। तो मैंने आपको जब टू थाउजेंड का नोट दिखाया था तो वहाँ पर सेवन लाइंस थी। हंड्रेड का नोट है तो इसमें आपकी फोर लाइंस हैं। टू हंड्रेड का नोट है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर लाइंस हैं और उनके बीच में दो आपके सर्कल्स अवेलेबल हैं और सेम आपका ये है, ठीक है। तो मतलब अगर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर इस तरह से आपका एंगल बना हुआ है तो इस साइड में भी आपका इस तरह का ही एंगल सेम बना है, ठीक है। तो यही चीज़ आपके सारे तरह के नोट्स में अवेलेबल होती है। उसके अलावा बाकी सारे फीचर्स मैंने आपको बता ही दिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक चीज़ और है जो मैंने आपको दिखाना था। तो बेसिकली यहाँ पर जो आपको मैंने ब्रेल मार्क बताया था, तो ब्रेल मार्क आप देख सकते हैं जो हंड्रेड का नोट है वहाँ पर ये ट्रायंगल बना हुआ है जस्ट अशोक एम्बलम के ऊपर ही, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपका टू हंड्रेड का नोट है तो वहाँ पर आपका अशोक एम्बलम के नीचे यहाँ पर आपका एच बना हुआ है और इस एच के बीच में आपका लिखा होता है टू हंड्रेड, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। और उसके अलावा इसमें हर एक नोट के अपने कुछ अलग-अलग फीचर्स होते हैं, तो वो कौन-कौन से फीचर्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट है बेसिकली, तो उसके लिए हम अपने नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। बेसिकली इनका जो कलर होता है, हर एक नोट के बैक साइड में एक किसी ना किसी डिज़ाइन बनी होती है किसी ना किसी मॉन्यूमेंट की, तो वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर नेक्स्ट हम बात करें तो ये फाइव हंड्रेड का नोट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपका यहाँ पर एक सर्कल बना हुआ है, रेक्टेंगल आपका बना हुआ है आपके टू थाउजेंड में, ठीक है। अब यहाँ पर ब्लीडेड लाइंस की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पर फाइव लाइंस अवेलेबल हैं और यहाँ पर आपकी टोटल सेवन लाइंस अवेलेबल हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात करें ओमरॉन फीचर्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस कॉर्नर पर जो कुछ बना हुआ है, इस जगह पर जितनी बहुत छोटी छोटी सी डिज़ाइन बनी हुई है, यहाँ पर आपकी बहुत छोटी छोटी सी डिज़ाइन बनी हुई है, ये सारे कुछ हैं, यहाँ पर आपका है ये सारा, मतलब बेसिकली पूरे नोट में बहुत माइन्यूट सी, बहुत छोटी छोटी सी डिज़ाइंस बनी हुई हैं, डॉट्स हैं, क्रिस क्रॉस लाइंस हैं, फ्लावर्स हैं, बहुत माइन्यूट डिज़ाइन है। तो वही आपकी एंटी कॉपिंग फीचर होता है जिसको हम बोलते हैं ओमरॉन फीचर्स, ठीक है। तो ये सारे कुछ जितने भी सिक्योरिटी फीचर्स हैं मैंने आपको बताए हैं। अब आपके लिए एक होमवर्क है, अपने पास, आपके पास ज़रूर से ये सारी नोट्स तो अवेलेबल होंगी ही, ठीक है। नहीं है तो जो भी आपके पास अवेलेबल हो, तो मैंने जो भी फीचर्स बताए हैं उसको आप एक ओरिजिनल नोट में फाइंड आउट करिएगा, उसको चेक करिएगा कि सारे के सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। तो वो सारे फीचर्स को आप आइडेंटिफाई करिएगा, उनको देखने की कोशिश करिएगा। और अगर आपके कॉलेज वगैरह खुल गए हैं तो माइक्रोस्कोप में जो मैंने आपको बताया है आरबीआई वगैरह लिखा होता है, तो उसको माइक्रोस्कोप पे देखने की कोशिश करिएगा। तो ये सारे कुछ आपके, इससे आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि बेसिकली कौन-कौन से सिक्योरिटी फीचर्स आपके नोट्स में अवेलेबल होते हैं, ठीक है। और एक बार आप देख लेंगे तो आपको याद भी रहेगा कि कहाँ पर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। बाकी मैंने आपको ये चीज़ तो बताई दी थी कि यहाँ पर भी आपको 2000 लिखा होता है, यहाँ पर भी आपका 2000, मतलब कि जिस भी नोट होते हैं, जैसे 500 नोट है तो यहाँ पर आपका 500 लिखा होगा, यहाँ पर भी आपका 500 लिखा होगा, यहाँ पर भी आपका 500 लिखा हुआ है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर अगर 2000 है तो यहाँ पर आपका 2000 लिखा होगा इसके अंदर, मतलब बेसिकली जो डिज़ाइन बनी हुई है ये आपका वैसे देखेंगे तो डिज़ाइन बनी है, लेकिन जब आप इसको ट्रांसमिटेड लाइट में देखेंगे, हल्का सा टिल्ट करके देखेंगे, 45 डिग्री के लेवल पर लेके आएंगे, आई लेवल से 45 डिग्री के लेवल पर लाएंगे, तो वहाँ पर आपको इसमें जो कुछ लिखा हुआ है वो आपको क्लियरली विजिबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे कुछ फीचर्स थे, आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। एक बार प्रैक्टिकल ज़रूर से करके देखिएगा ओरिजिनल नोट के साथ में, तो जो भी चीज़ें आपके डाउट्स रह रहे होंगे वो सब कुछ अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं हर एक नोट से रिलेटेड, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर ये टॉपिक कंप्लीट होता है। आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर बहुत अच्छा कॉन्टेंट अवेलेबल है आपकी नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ज़रूर से एक्सेस करिएगा। BLOGGER पर तो ज़रूर से विजिट करिएगा, बहुत अच्छे अच्छे एम सी क्यूज़ अवेलेबल हैं, आपको बहुत हेल्प होने वाली है, ठीक है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुंच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for watching me here.